Hello everyone, good morning and welcome to our channel Ab Padhega India. तो आज है 5 सितंबर और आज के Current affairs के जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाले नए नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। इस वीडियो के सभी क्वेश्चन सिलेक्टेड और अच्छे लेवल के हैं जो कि आपके एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस वीडियो का फर्स्ट क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है, निम्न में से किस मंत्रालय द्वारा हाल ही में डीजल को एलएनजी में बदलने के लिए एक पायलट परियोजना की शुरुआत की गई है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, कोयला मंत्रालय। हाल ही में कोयला मंत्रालय ने डीजल को एलएनजी के रूप में बदलने के लिए एक पायलट परियोजना की शुरुआत की है और इस पायलट परियोजना के तहत कोयले के परिवहन में लगे बड़े ट्रकों के डंपरों में एलएनजी किट को लगाने की प्रक्रिया भी शुरू कर दी गई है, जिससे सालाना करीब 500 करोड़ रुपए की बचत मिलेगी। बात हो रही है कोयला मंत्रालय की, तो कोयला और खान मंत्रालय के संसदीय कार्य मंत्री हैं श्री प्रहलाद जोशी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑस्ट्रेलिया, सिंगापुर, मलेशिया और किस देश के केंद्रीय बैंकों के द्वारा सेंट्रल बैंक डिजिटल करेंसी योजना की शुरुआत की गई है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, दक्षिण अफ्रीका। तो ऑस्ट्रेलिया, सिंगापुर, मलेशिया और दक्षिण अफ्रीका के केंद्रीय बैंकों ने हाल ही में सेंट्रल बैंक डिजिटल करेंसी योजना की शुरुआत की है और यह योजना एक सीमा पार भुगतान परीक्षण है जो विभिन्न केंद्रीय बैंक डिजिटल मुद्राओं का उपयोग कर यह आकलन करने के लिए करती है कि क्या यह लेन देन को सस्ते और आसान तरीके से निपटाने की अनुमति देता है। बात हो रही है दक्षिण अफ्रीका की, तो अफ्रीका महाद्वीप के दक्षिणी छोर पर स्थित एक गणराज्य है जिसकी तीन राजधानियां हैं, जिसमें कार्यपालिका राजधानी है प्रिटोरिया, न्यायिक राजधानी है ब्लोमफांटेन और विधायी राजधानी है केप टाउन। राष्ट्रपति है सिरिल रामफोसा और वहाँ की करेंसी है रेंड। अगला क्वेश्चन है, भविष्य में मंगल मिशनों पर निगरानी के लिए किस देश द्वारा हाल ही में एक छोटा हेलीकॉप्टर विकसित किया गया है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, चीन। हाल ही में चीन ने मंगल मिशन पर निगरानी के लिए एक छोटा सा हेलीकॉप्टर विकसित किया है और यह एक प्रोटोटाइप छोटा हेलीकॉप्टर है जो मंगल ग्रह पर रोबोटिक रोवर की ऐतिहासिक लैंडिंग के बाद विकसित किया गया है। इसके साथ ही चीन ने वर्ष 2033 तक मंगल ग्रह पर अपने पहले चालक दल के मिशन की योजना भी बनाई है। बात करें चीन की, तो यह एशिया के पूर्वी प्रांत में स्थित एक देश है जो दुनिया का सबसे अधिक आबादी वाला देश है। राजधानी है बीजिंग और राष्ट्रपति है शी जिनपिंग। इसके अलावा दुनिया का पहला कृत्रिम सूर्य का निर्माण भी चीन के द्वारा किया गया है और पहली बार बर्ड फ्लू H ten N three से मनुष्य में संक्रमण का मामला भी चीन में मिला था। इसके अलावा सिंथेटिक कैनबिनोइड जो एक प्रकार का ड्रग्स होता है और इस पर प्रतिबंध लगाने वाला भी यह दुनिया का पहला देश है। साथ ही चीन द्वारा तिब्बत में पूर्ण रूप से बिजली से चलने वाली पहली बुलेट ट्रेन की भी शुरुआत की गई है। अगला क्वेश्चन है, bird photographer of the year 2021 का खिताब हाल ही में किसने जीता है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए एलेजांद्रो प्रीतो। हाल ही में एलेजांद्रो प्रीतो ने 2021 के bird photographer of the year का पुरस्कार जीता है और यह खिताब एलेजांद्रो प्रीतो को संयुक्त राज्य अमेरिका और मैक्सिको के बीच कांटेदार तार क्लैड सीमा की दीवार को घूरते हुए एक बड़े रोड रनर की तस्वीर को कैप्चर करने के लिए दिया गया है और इस छवि का शीर्षक है अवरुद्ध यानी कि ब्लॉक्ड। तो इस क्वेश्चन में बात हो रही है 2021 में मिल रहे पुरस्कारों की। तो हाल ही में साहित्यिक कथा और लेखक सवर्णा रॉय को प्रतिष्ठित टाइम्स एक्सीलेंट अवार्ड 2021 से सम्मानित किया गया है। इसके अलावा मैग्सेसे पुरस्कार 2021 से doctor Firdausi Qadri, Mohammad Azam Saqib, Steven Munshi, watchdog और रोबर्टो बैलोन को सम्मानित किया गया है। साथ ही जापान का order of the rising sun पुरस्कार श्यामला गणेशन को मिला है। वहीं वर्ल्ड इनोवेटर अवार्ड से कृति करंत सम्मानित हुई हैं। इसके अलावा नेल्सन मंडेला विश्व मानवतावादी पुरस्कार से रुमाना सिन्हा सहगल सम्मानित हुई हैं, जबकि इंटरनेशनल वुमेन करेज पुरस्कार मिला है कौशल्या शंकर को। अगला क्वेश्चन है, टोक्यो पैरालंपिक 2020 में दो पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला खिलाड़ी कौन बनी है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी अवनी लेखरा। हाल ही में अवनी लेखरा टोक्यो पैरालंपिक में दो पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला खिलाड़ी बनी है और इन्होंने women's 50 metre rifles three position S H one में कांस्य पदक जीता है, जबकि women's 10 metre air rifle shooting S H one class में पहला स्वर्ण पदक जीता है। इसके अलावा हाल ही में अवनी लेखरा को राजस्थान के बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना का ब्रांड एम्बेसडर भी नियुक्त किया गया है। इसके अलावा हाल ही में सिंहराज अधाना ने 10 मीटर एयर पिस्टल में कांस्य पदक जीता है। पैरालंपिक 2020 में योगेश कथुनिया ने डिस्कस थ्रो में रजत पदक जीता है, जबकि देवेंद्र झाझरिया ने पुरुषों की भाला फेंक प्रतियोगिता में रजत पदक जीता है। इसके अलावा सुंदर सिंह गुर्जर ने सर्वश्रेष्ठ थ्रो के साथ कांस्य पदक जीता है। थंगवेलु मरियप्पन ने रजत पदक जीता है, जबकि टोक्यो पैरालंपिक में पुरुषों की भाला फेंक प्रतियोगिता में सुमित अंतिल ने स्वर्ण पदक जीता है और पैरालंपिक टेबल टेनिस में भाविना पाटिल ने रजत पदक जीता है और टोक्यो पैरालंपिक 2020 में निषाद कुमार ने हाई जंप में रजत पदक जीता है। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने पीपीपी के तहत मेडिकल कॉलेज स्थापित करने का फैसला लिया है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, महाराष्ट्र। हाल ही में महाराष्ट्र सरकार द्वारा पीपीपी के तहत मेडिकल कॉलेज स्थापित करने की घोषणा की है और इसके तहत महाराष्ट्र सरकार द्वारा राज्य भर में नए मेडिकल कॉलेजों और सुपर स्पेशलिटी अस्पताल स्थापित करने का फैसला लिया गया है। बात हो रही है महाराष्ट्र की, तो राजधानी है मुंबई और मुख्यमंत्री हैं उद्धव ठाकरे, राज्यपाल है भगत सिंह कोश्यारी। और यहाँ हाल ही में मिशन ऑक्सीजन सेल्फ रिलायंस योजना शुरू की गई है। साथ ही भारत का पहला floating storage and regasification unit भी यहाँ स्थापित किया गया था। महाराष्ट्र का अम्बोली जैव विविधता विरासत स्थल के रूप में नामित हुआ है और भारत की पहली अंडर सी सुरंग भी महाराष्ट्र की राजधानी मुंबई में बनाई जा रही है। राज्य सरकार ने राजीव गांधी के नाम पर IT पुरस्कार देने की भी घोषणा की है। साथ ही राज्य सरकार ने मिशन वात्सल्य योजना की भी शुरुआत की है। अगला क्वेश्चन है, किस रेलवे स्टेशन को हाल ही में एफएसएसएआई द्वारा five star eat right station प्रमाणन से सम्मानित किया गया है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, चंडीगढ़। हाल ही में चंडीगढ़ रेलवे स्टेशन को एफएसएसएआई के द्वारा five star eat right station प्रमाणन से सम्मानित किया गया है। और चंडीगढ़ रेलवे स्टेशन को यह सम्मान यात्रियों को उच्च क्वालिटी की पौष्टिक भोजन प्रदान करने के लिए एफएसएसएआई के द्वारा दिया गया है। बात करें भारतीय रेलवे की, तो स्थापना हुई थी 8 मई 1845 में। हेडक्वार्टर है नई दिल्ली और रेल मंत्री है अश्विनी वैष्णव। और हाल ही में भारतीय रेलवे की इकाई पूर्वोत्तर सीमांत रेलवे ने दार्जिलिंग हिमालयन रेलवे रूट पर जंगल टी टॉय ट्रेन सफारी सेवा शुरू की है। साथ ही भारतीय रेलवे के द्वारा देश का पहला आपात शरण स्थल पटना जंक्शन पर बनाए जाने की भी घोषणा की गई है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किन तीन देशों को ब्रिक्स के न्यू डेवलपमेंट बैंक के नए सदस्य के रूप में शामिल किया गया है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, इन सभी, यानी कि बांग्लादेश, संयुक्त अरब अमीरात और उरुग्वे को ब्रिक्स के न्यू डेवलपमेंट बैंक के नए सदस्य के रूप में शामिल किया गया है। न्यू डेवलपमेंट बैंक यानी कि एनडीबी, जिसका गठन 15 जुलाई 2014 को ब्रिक्स देशों यानी कि ब्राजील, रूस, भारत, चीन और दक्षिण अफ्रीका की सरकारों के द्वारा एक समझौते के तहत किया गया था। और इसके गठन का उद्देश्य था ब्रिक्स और दूसरे उभरते बाजार विकासशील देशों के संसाधनों का बेहतर इस्तेमाल करना, जिसके जरिए आधारभूत संरचनाओं का विकास हो सके और दूसरे विकास परक प्रोजेक्ट के लिए संसाधन जुटाया जा सके। बात हो रही है न्यू डेवलपमेंट बैंक की, तो इसके अध्यक्ष है मार्कोस ट्राइजो और मुख्यालय है शंघाई, चीन।
अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म ने एक किसान स्टोर को लॉन्च किया है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी अमेजन। हाल ही में अमेजन के द्वारा एक ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म एक किसान स्टोर को लॉन्च किया गया है और इस किसान स्टोर का उद्घाटन केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर जी के द्वारा की गई है। इस स्टोर की शुरुआत के बाद से अब कोई भी व्यक्ति या किसान अपने दरवाजे पर डिलीवरी की सुविधा के साथ ही किफ़ायती कीमतों पर बीज, कृषि टूल और एक्सेसरीज, प्लांट प्रोटेक्शन और न्यूट्रिशन जैसे कृषि से जुड़े सामान को मंगवा सकता है। वर्तमान में यह स्टोर हिंदी, तेलुगु, कन्नड़, तमिल और मलयालम सहित पांच भारतीय भाषाओं में लॉन्च किया गया है। बात करें अमेजन की तो जेफ बेजोस के द्वारा 1994 में इसकी स्थापना की गई थी। यह एक ऑनलाइन बुक स्टोर से अमेजन आज मेगा ऑनलाइन रिटेलर के रूप में बदल गया है। इसका गठन हुआ था 5 जुलाई 1994 को और संस्थापक है जेफ बेजोस और इसके मुख्य कार्यकारी अधिकारी यानी कि सीईओ है एंडी जेसी। अगला क्वेश्चन है, इंजीनियर्स इंडिया लिमिटेड की पहली महिला सीएमडी हाल ही में कौन बनी है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी वर्तिका शुक्ला। हाल ही में Vartika Shukla engineers India limited की पहली महिला सीएमडी यानी कि चेयरमैन और एमडी बनी है। वर्तिका शुक्ला भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान कानपुर से केमिकल इंजीनियरिंग में स्नातक की है और वे 1988 में ईआईएल में शामिल हुई थी और उनके पास रिफाइनिंग, गैस प्रसंस्करण, पेट्रोकेमिकल्स और उर्वरकों में परिसरों के डिजाइन, इंजीनियरिंग और कार्यान्वयन सहित व्यापक परामर्श अनुभव है। बात हो रही है इंजीनियर्स इंडिया लिमिटेड की, जिसकी स्थापना हुई थी 1965 में और इसकी पहली महिला सीएमडी वर्तिका शुक्ला बनी है। तो यह बात हो रही है इंजीनियर्स इंडिया लिमिटेड की पहली महिला सीएमडी की। इसके साथ ही हाल ही में जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की पहली महिला निदेशक धृति बनर्जी बनी है। वहीं अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी संघ में नियुक्त होने वाली पहली अरुणाचली महिला डॉक्टर तड़ांग मीनू बनी है। जबकि व्यापार और विकास पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन यानी कि यूएनसीटीएडी की पहली महिला अध्यक्ष रेबेका ग्रीनस्पैन बनी हैं। अगला क्वेश्चन है, टोक्यो पैरालंपिक में भारत का चौथा गोल्ड मेडल हाल ही में किसने जीता है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए प्रमोद भगत। हाल ही में प्रमोद भगत ने टोक्यो पैरालंपिक में भारत का चौथा गोल्ड मेडल जीता है। इसके अलावा भारतीय निशानेबाज मनीष नरवाल ने पुरुषों की 50 मीटर पिस्टल एस एच वन में स्वर्ण पदक जीता है, जबकि इसी स्पर्धा में सिंहराज ने रजत पदक जीता है।
वहीं दूसरी ओर बैडमिंटन के पुरुष सिंगल एस एल थ्री स्पर्धा में प्रमोद भगत ने स्वर्ण पदक जीता है, जबकि बैडमिंटन के पुरुष सिंगल स्पर्धा में एस एल थ्री में भारत के मनोज सरकार ने कांस्य पदक जीता है। इसका आयोजन वर्तमान में जापान की राजधानी टोक्यो में किया जा रहा है और इसमें भारत से चौवन खिलाड़ियों ने भाग लिया है। और हाल ही में पैरालंपिक 2020 में भारत के स्टार तीरंदाज हरविंदर सिंह ने पुरुषों के व्यक्तिगत रिकवर ओपन में कांस्य पदक जीता है। अगला क्वेश्चन है, कौन सा देश तीसरा सबसे बड़ा यूनिकॉर्न इकोसिस्टम बना है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, भारत। भारत जो विश्व का तीसरा सबसे बड़ा यूनिकॉर्न इकोसिस्टम बना है। और हाल ही में हुरून रिसर्च इंस्टीट्यूट ने Hurun India future unicorn list 2021 को जारी की है, जिसके अनुसार भारत दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा यूनिकॉर्न यूनिकॉर्न यानी कि स्टार्टअप इकोसिस्टम बना है और इसमें प्रथम स्थान पर अमेरिका है, जबकि दूसरे स्थान पर चीन है। वर्तमान में भारत में कुल इक्यावन यूनिकॉर्न स्टार्टअप है, जबकि संयुक्त राज्य अमेरिका में तीन सौ छियानवे और चीन में दो सौ सतहत्तर यूनिकॉर्न स्टार्टअप है। अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में 490 पारी में सबसे तेजी से तेईस हजार रन बनाने वाले दुनिया के सबसे तेज बल्लेबाज कौन बने हैं? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, विराट कोहली। विराट कोहली जो कि सबसे तेजी से 490 पारी में तेईस हजार रन बनाने वाले दुनिया के सबसे तेज बल्लेबाज बने हैं। तो विराट कोहली अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में सबसे तेजी से तेईस हजार रन बनाने वाले पहले भारतीय बल्लेबाज बने हैं। बात हो रही है अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद यानी कि इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल की, जो विश्व भर में क्रिकेट की प्रतियोगिताओं को रेगुलेट करता है। इसकी स्थापना हुई थी 15 जून 1909 में। मुख्यालय है दुबई, संयुक्त अरब अमीरात और सदस्य देशों की संख्या है 104 सदस्य राष्ट्र, जबकि चेयरमैन है ग्रेग बार्कले। और वही बात करें अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले खिलाड़ी की, तो पहले स्थान पर है सचिन तेंदुलकर, जिन्होंने चौंतीस हज़ार तीन सौ सत्तावन रन बनाए हैं। दूसरे नंबर पे हैं कुमार संगकारा, जिन्होंने अट्ठाईस हज़ार सोलह रन बनाए थे। और रिकी पॉन्टिंग जो कि तीसरे स्थान पर हैं, इन्होंने सत्ताईस हज़ार चार सौ तिरासी रन बनाए हैं। विराट कोहली इस लिस्ट में सातवें नंबर पर हैं, जबकि छठे नंबर पर राहुल द्रविड़ हैं, जिन्होंने चौबीस हज़ार दो सौ आठ रन बनाए हैं। जबकि विराट कोहली सबसे तेजी से 490 पारी में तेईस हजार रन बनाने वाले सबसे तेज बल्लेबाज बने हैं।
अगला क्वेश्चन है, टाइम्स वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2022 में कौन सा यूनिवर्सिटी यानी कि विश्वविद्यालय प्रथम स्थान पर है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय। तो यूके का ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय टाइम्स वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2022 में प्रथम स्थान पर है और इस रिपोर्ट को जारी किया है टाइम्स हायर एजुकेशन ने, जिसमें ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है। इसके साथ ही वर्ल्ड के टॉप फाइव विश्वविद्यालय को भी देख लेते हैं जो इस इंडेक्स में टॉप फाइव में शामिल है। इसमें प्रथम स्थान पर ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय है, दूसरे स्थान पर कैलिफोर्निया इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी है जो कि यूएसए में है। इसके अलावा हार्वर्ड यूनिवर्सिटी जो तीसरे स्थान पर है और यह यूएसए में है। स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी जो यूएसए का है और चौथे स्थान पर है और कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय यूके का पांचवें स्थान पर है। इसमें भारतीय विज्ञान संस्थान यानी कि आईआईएससी बेंगलुरु को 301 से 350 की रैंकिंग के बीच रखा गया है, जो शीर्ष 350 रैंकिंग में शामिल एकमात्र भारतीय विश्वविद्यालय है। इसके अलावा तीन भारतीय शिक्षण संस्थानों को शीर्ष 400 की सूची में स्थान मिला है, जिसमें प्रथम स्थान पर आईआईएससी बेंगलोर है, जिसे 301 से 350 ब्रैकेट के बीच स्थान मिला है। दूसरे स्थान पर भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान रोपड़ यानी कि आईआईटी रोपड़ है, जिसे एक सौ इक्यावन से 400 के बीच में रखा गया है। वहीं आईआईटी इंदौर को 101 से 500 के ब्रैकेट में रखा गया है। टाइम्स हायर एजुकेशन ने वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2022 में निन्यानवे देशों और क्षेत्रों के रिकॉर्ड से एक हज़ार छः सौ बासठ विश्वविद्यालयों को शामिल किया था। इसमें रैंकिंग तेरह संतुलित प्रदर्शन संकेतों पर आधारित है। आज का लास्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय जलवायु शिखर सम्मेलन 2021 की मेजबानी किस देश ने की है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, भारत। तो इस समिट की मेजबानी भारत के द्वारा की गई है। PhD chamber of commerce and industry की पर्यावरण समिति की पहल पर 2021 के अंतर्राष्ट्रीय जलवायु शिखर सम्मेलन की मेजबानी 3 दिसंबर 2021 को भारत के द्वारा की गई थी। यह शिखर सम्मेलन भारत के स्वच्छ ऊर्जा यानी कि क्लीन एनर्जी में परिवर्तन के कार्यक्रम के लिए एक माहौल को तैयार करेगा। साथ ही इस सम्मेलन को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा संबोधित किया गया है और इस शिखर सम्मेलन में भारत के हाइड्रोजन पारिस्थितिकी तंत्र को मजबूती देने पर भी विशेष बल दिया गया है। तो यह था आज के Current affairs का मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन। वीडियो पसंद आता हो तो वीडियो को शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।